डियर स्टूडेंट, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे अभ्यास दो का ए कक्षा छः गणित। तो पहला सवाल है, संख्या रेखा पर निम्नांकित पूर्ण संख्याओं को प्रदर्शित कीजिए। तो जो भी पूर्ण संख्याएँ हैं उनको हमें संख्या रेखा पर दिखाना है। इसके लिए क्या करेंगे, हम एक लाइन बनाएँगे। लाइन बना के क्या करेंगे, हम एक तरफ हमें धनात्मक संख्याएँ लिखना है और एक तरफ हमें ऋणात्मक संख्याएं। जैसे पूर्णांक पढ़े हैं तो पूर्णांक में आपके शून्य धनात्मक एवं ऋणात्मक पूर्णांकों को क्या कहते हैं, पूर्णांक कहते हैं, जिसमें शून्य भी रहता है, धनात्मक संख्याएँ भी रहती हैं, ऋणात्मक संख्याएँ रहती हैं। अगर हम धनात्मक संख्याओं को और ऋणात्मक संख्याओं को जोड़ लें तो जो संख्या प्राप्त होगी वो क्या प्राप्त होगी, शून्य प्राप्त होगी। यानी शून्य से ही शुरुआत होगी धनात्मक और ऋणात्मक की। तो इसको क्या करेंगे, हम कई भागों में हम इसको बांट देंगे, जो भी हमें दिखाना होगा, बाईं तरफ भी और दाईं तरफ भी। अगर हम यहाँ मान लीजिए जीरो ले लिए तो आगे की तरफ जो होगा इधर क्या होगा, आपका धन पूर्णांक बनेगा। क्या बनेगा, धन पूर्णांक बनेगा। शून्य के बाद आगे की दिशा में जो बनेगा वो आपका वो धन पूर्णांक बनेगा, इधर धन पूर्णांक बनेगा, इधर प्लस वाला। और शून्य के विपरीत यानी पीछे की ओर जो बनेगा इधर आपका आपका ऋण पूर्णांक बनेगा। क्या बनेगा जी, ऋण पूर्णांक बनता है। तो दाहिनी तरफ शून्य की दाहिनी तरफ धन पूर्णांक बनेगा और शून्य की बाएँ तरफ ऋण पूर्णांक। तो हमें क्या करना है, जीरो से स्टार्ट करना है। यहाँ पे जो आएगा धना धन पूर्णांक बनेगा तो जीरो के बाद क्या आता है, एक आता है। हम प्लस लगाएँगे क्योंकि धनात्मक पूर्णांक बनाएँगे। प्लस दो आपका प्लस तीन आएगा, इधर प्लस चार आएगा, आपका प्लस पाँच आएगा, इधर प्लस छः, यानी आप बढ़ाते हुए जा सकते हैं। इसको घेर दें, गिप्स लगा दें। इधर वही संख्याएँ जो धनात्मक आप लिखे थे, बाएँ तरफ आप क्या लिखेंगे, ऋणात्मक। इधर एक से स्टार्टिंग होगा लेकिन माइनस से स्टार्टिंग होगा, तो माइनस एक आपका माइनस दो आ जाएगा, यहाँ माइनस तीन आ जाएगा, ये माइनस चार, इसको और बढ़ा लिया जाए, उसके बाद माइनस पाँच आपका माइनस छः हो जाएगा। जो इधर बनाएँगे वही, लेकिन हमें क्या करना है, हमें संख्या रेखा पर दिखाना है। संख्या रेखा किसको दिखाना है, जीरो को दिखाना है, एक को, दो को, तीन को, चार को, पाँच। तो आपका जीरो तो ये हो ही गया, एक यहाँ है, दो यहाँ है, तीन यहाँ है, चार यहाँ नहीं, पाँच, पाँच तक दिखाना है। तो संख्या रेखा पे जो आपका है पाँच तक हो गया आपका, जीरो से लेकर आपका पाँच हो गया। यही हमारा जो है संख्या रेखा पर दर्शाना हो गया। जीरो से लेके आप पाँच तक दर्शा दी, यही संख्या रेखा हो गई। अगर हमें माइनस में दिखाना होता तो हम कहाँ दिखाते? यहाँ पे पीछे की तरफ दिखाते। तो धनात्मक आगे बनाएंगे और ऋणात्मक पीछे बनाएंगे। तो आपका जीरो से लेकर एक दो तीन चार पाँच तक के आप संख्या आप दिखा सकते हैं। तो यहाँ तक का आपका हो गया। अगला सवाल जो है आपका, तीन क्रमागत, तीन क्रमागत यानी क्रमागत माने क्रम से आने वाली, एक के बाद एक आने वाली संख्याओं को क्या कहते हैं? क्रमागत संख्याएं। तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी का योगफल अट्ठाईस है, तो संख्याएं बताइए। तो इसके लिए क्या करेंगे, क्रमागत संख्याओं के लिए हमें कुछ मानना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, माना पहली क्रमागत संख्या, हमें कुछ पता नहीं है क्या आएगा, लेकिन हम किसी संख्या को मान के लगाते हैं, उस संख्या कुछ भी मान लें। तो माना पहली क्रमागत संख्या क्या है, यक्स है, ठीक। लेकिन जब दूसरी क्रमागत संख्या आएगी तो क्या करेंगे हम, इसमें हम अचर पद को जोड़ते हुए जाएंगे। जैसे पहली क्रमागत संख्या एक मान ली, अगर हम दूसरी क्रमागत संख्या मानेंगे, ठीक, दूसरी क्रमागत संख्या मानेंगे तो आपका जो यक्स आया उसमें क्या करेंगे, हम जोड़ लेंगे, क्योंकि इसमें हमें क्रमागत बनाना है। तो क्रमागत कहाँ से स्टार्टिंग हुआ, एक से, जो भी शुरुआत करेंगे हम एक के, यक्स है यहाँ, इसमें हम एक कर देंगे। अगर हमें तीसरी बनानी है, तीसरी क्रमागत संख्या बनाना है, तो क्या करेंगे हम, यक्स में कितना जोड़ेंगे, यहाँ कुछ नहीं जोड़े थे, हाँ, यहाँ अगर पहली बार देखें तो यहाँ समझ लीजिए जीरो जोड़ा गया है। क्यों? क्योंकि किसी संख्या में अगर हम जीरो जोड़ते हैं तो संख्या वही रहती है। तो समझ लीजिए यहाँ जीरो जोड़ा गया है, यहाँ एक जोड़ा गया है, एक के बाद क्या आएगा, दो आएगा। तो ऐसे ही आप जोड़ते हुए जाएंगे। अगर चौथी क्रमागत संख्या बनानी होती तो यक्स में कितना जोड़ते, यहाँ पे तीन जोड़ते। पांचवी बनानी होती तो यक्स में चार जोड़ते। यानी जब भी क्रमागत संख्याओं को आपको करना है तो पहला क्या मानेंगे, यक्स मानेंगे। अगली बार में आप एक एक करके जोड़ते हुए जाएंगे, एक के बाद दो आया, दो के बाद तीन आया, तीन के बाद चार, तो क्रम से आप संख्याओं को जोड़ते हुए जाएंगे। तो आपसे पूछा क्या गया है कि तीन क्रमागत, तीन क्रमागत पूछा है तो तीन आपको मिल गया। पहला आप माने हैं एक्स, दूसरा माने हैं एक्स धन एक, तीसरी माने हैं एक्स धन दो। अगर तीन तीनों संख्या क्रमागत संख्याओं को जोड़ दिया जाए, यानी उसका योगफल कर दिया जाए, तो कितना आना चाहिए, अट्ठाईस। तो आप यहाँ लिख सकते हैं प्रश्नानुसार, कि प्रश्न के अनुसार आप कर रहे हैं, प्रश्नानुसार है। आप क्या करेंगे प्रश्न में कि तीन क्रमागत संख्याओं पहली और तीसरी का योगफल। आपसे पूछा गया पहली और तीसरी, तो पहला क्या आप माने हो, पहला एक्स माने हो, तीसरा क्या माने हो, एक्स धन दो। अगर पहली और तीसरी का योगफल, तो पहली संख्या आप एक्स है और तीसरी संख्या क्या हो गई आपकी, एक्स धन दो। इसको आप कोष्ठक में भी लिख सकते हैं। पहली और तीसरी का योगफल आप देख रहे हैं, पहली और तीसरी का। अगर पूछता कि तीनों संख्याओं का योगफल तो आपको तीनों लोग को लेकर हल करना पड़ता है, लेकिन आपसे पूछा है पहली और तीसरी का योगफल, सिर्फ पहले और तीसरी का योगफल ही दिखाना है। तो पहला यक्स आया, आप यक्स लिख दिए, तीसरा क्या है यक्स धन दो। इन दोनों पहले और तीसरे का योगफल कितना है, योगफल के लिए हम क्या कर दिए, बीच में प्रश्न लगा दिए। योगफल कितना होना चाहिए इसका, अट्ठाईस होना चाहिए। ठीक, अब यक्स का में यक्स जोड़ेंगे, इसको जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा। यक्स में एक्स जोड़ेंगे आपका दो एक्स हो जाएगा, आपका ये दो बच जाएगा, बराबर अट्ठाईस हो जाएगा। यहाँ देख लें, अब क्या करेंगे हम पक्षांतर कर देंगे। ये जो धन दो है ये चरपद है, चरपद को क्या करेंगे हम दाएँ तरफ कर देंगे, तो आपका जो आएगा दो एक्स बराबर आएगा, ये अट्ठाईस तो है ही, ये जो धन दो है बाएँ पक्ष में और उधर जाएगा, जब पक्षांतर करते हैं तो क्या होता है, चिन्ह बदल जाता है, धन दो है तो माइनस दो आ जाएगा यहाँ, तो आपका हो जाएगा दो एक्स बराबर अट्ठाईस में से दो जाएगा आपका छब्बीस हो जाएगा। दो से छब्बीस काट सकते हैं, चाहे लिख सकते हैं एक्स बराबर यहाँ छब्बीस, इस दो गुणे के रूप में है तो इसका पक्षांतर जब करते हैं तो बटे के रूप में, भाग के रूप में हो जाएगा, तो दो तरह छब्बीस, तो एक्स बराबर कितना आया, तेरह आ गया, एक्स का मान तेरह आ गया। तो आपसे एक्स का मान नहीं पूछा है, आपसे पूछा है संख्याएँ ज्ञात कीजिए, ठीक, कि कौन कौन सी संख्याएँ होंगी। तो यक्स किसका मान आया, आप पहली क्रमागत संख्या का मान निकाले थे, जो पहली क्रमागत संख्या थी वो यक्स माने थे। तो आपकी जो पहली क्रमागत संख्या है, अगर पहली आपकी यक्स आ गई तो यक्स का मान कितना आया, तेरह। तो दूसरे में क्या करेंगे, क्रम के बाद आ रहा है तो तेरह के बाद क्या क्रम आता है अगला, चौदह। तो दूसरी जो आएगी आपकी चौदह हो जाएगी, और चौदह तो तीसरा जो आएगा आपका, सॉरी यहाँ लिख दें जगह नहीं है, जब पहली यक्स का मान निकाल दिए, यक्स को आप पहली संख्या माने हैं तो पहली संख्या आपकी तेरह हो जाएगी, और दूसरी संख्या क्या होगी चौदह, क्योंकि क्रमागत माने क्रम से आने वाली, तेरह के बाद क्या आएगी चौदह, जो और तीसरी जो आपकी आ जाएगी, और तीसरी चौदह के बाद क्या आ जाएगी पंद्रह आ जाएगी। तो यही तेरह चौदह पंद्रह जो आएगी यही संख्याएं हैं। ठीक है, अगर इन्हीं में हम देख लें, अगर चेक कर लें कि क्या पूछा है, पहली और तीसरी का योगफल, तो पहली आपकी पहले का जो आया तेरह आया, तीसरे का आया पंद्रह आया। अब इनका योगफल देखें अट्ठाईस होता है कि नहीं, तो इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे कह रहा है पहली और तीसरी का योगफल, तो पहली क्या निकालें तेरह, और तीसरा क्या निकला पंद्रह। क्या इनका योगफल देखें अट्ठाईस हो रहा है, तो देख लें पाँच तीन आठ और एक एक दो, हाँ तो पहली और तीसरी का योगफल भी अट्ठाईस आ गया, तो हमारा सवाल जो है सही है। अगला सवाल देखें, यदि तीन क्रमागत क्रमागत यहाँ भी पूर्ण संख्याओं में मध्य की संख्या उनतालीस है तो तीनों संख्याएँ बचाइए। यहाँ पे बहुत आसान है, आपको लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कह रहा है तीन क्रमागत पूर्ण संख्या यानी तीन संख्याएँ हैं, अगर बीच की संख्या उनतालीस है तो संख्या बताइए, तो तीनों संख्या बताइए। आप जान रहे हैं कि ये पहली संख्या आ गई, तीन क्रमागत संख्या, एक पहली संख्या हो जाएगी, एक आपकी तीसरी संख्या हो जाएगी और एक आपकी हो जाएगी दूसरी संख्या हो जाएगी। ठीक, तीन संख क्रमागत संख्याएँ तो तीन संख्याओं में पहली बनेगी या दूसरी बनेगी, तीसरी बनेगी, तीन संख्याएँ बनेंगी। अगर हम इनको योगफल देखें तो बराबर इनका योगफल जो हो जाएगा, योगफल हो जाएगा। कह रहा है कि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में मध्य की संख्या उनतालीस है, तो मध्य माने पहला है, ये तीसरा है, तो मध्य में कौन आएगा, मध्य में आपका दूसरा आएगा, मध्य में जो आ रहा है वो, वो दूसरा आ रहा है, तो मध्य वाली संख्या दे दिया गया है, मध्य में आपका क्या दे दिया है उनतालीस, मध्य वाली संख्या आपको दे दिया है उनतालीस। अब आपसे पूरा तीनों संख्या, अब बताइए कि जो क्रमागत संख्याएँ हैं वो क्रम के बाद आने वाली हैं, तो अड़तीस के बाद क्या आएगी, उनतालीस के बाद क्या आएगी, क्योंकि क्रमागत है तो क्रम के बाद आएगी, तो उनतालीस अगर बीच की संख्या है, बीच की संख्या मानी दूसरी संख्या, तो उनतालीस के बाद क्या आएगी, उनतालीस के बाद आपकी आएगी चालीस। और उनतालीस के पहले, क्योंकि दूसरी संख्या उनतालीस है तो उनतालीस के पहले क्या आएगी आपकी अड़तीस हो जाएगी। ठीक, तभी तो बनेगा अड़तीस उनतालीस चालीस, तभी तो क्रमागत बनेगा। अड़तीस के बाद उनतालीस आता है, उनतालीस के बाद चालीस। तो हमें दूसरी संख्या यानी बीच की संख्या पता हो गई, तो इससे हम पहली संख्या भी निकाल लिए और तीसरी संख्या भी निकाल ली, तो हमारा जो संख्या प्राप्त हो गई आपकी अड़तीस उनतालीस चालीस, यही क्या है, तीन संख्याएँ हो गई। तो इस तरह से आप आसानी से लगा सकते हैं, यही आपकी आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखें। अगला सवाल है, प्राकृतिक संख्याओं के समूह में किस संख्या के सम्मिलित कर लेने पर वह पूर्ण संख्याओं का समूह बन जाएगा। तो सबसे पहले हम प्राकृतिक संख्याओं के समूह को लिख लें, इससे आसानी हो जाएगी। प्राकृतिक संख्याएँ क्या होंगी, जिनकी गणना एक से शुरू की जाती है। तो आप प्राकृतिक संख्याओं को पढ़ चुके हैं, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, डॉट डॉट आपका बढ़ता जाएगा। फिर कह रहे हैं ये प्राकृतिक संख्या होंगे, प्राकृतिक संख्याओं के समूह में किस संख्या को सम्मिलित कर लें कि वह पूर्ण संख्या हो जाए। अब पूर्ण संख्या जानते हो कि जिसकी शुरुआत जीरो से होती है, जिसकी शुरुआत जीरो से होती है उस संख्या को पूर्ण संख्या है, और जिसकी शुरुआत एक से शुरू होती है वो प्राकृतिक संख्याएँ जो गणना के काम आती हैं। तो क्या करेंगे, प्रश्न पूछा जा रहा है कि प्राकृतिक संख्याओं के समूह में किस संख्या के सम्मिलित, यानी किस संख्या को अगर हम इस संख्या में प्राकृतिक संख्या में मिला लें कि हमारा पूर्ण संख्या हो जाए। अब जान भी रहे हैं कि पूर्ण संख्या जीरो से स्टार्ट होता है, तो जीरो को अगर हम मिला लें आगे तो क्या संख्याएँ आपकी हो जाएँगी? पूर्ण हो जाएँगी। तो जो संख्या प्राप्त होगी वो पूर्ण संख्या होगी। पूर्ण संख्या ज़ीरो से शुरुआत होती है, इसलिए प्राकृतिक संख्याओं में अगर हम ज़ीरो को सम्मिलित कर लें तो वह संख्याएँ क्या हो जाएँगी? पूर्ण संख्या हो जाएँगी। तो जो आंसर आपका हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा शून्य हो जाएगा, क्योंकि अगर शून्य को मिला लिए प्राकृतिक संख्याओं में तो संख्या क्या हो जाएगी? पूर्ण संख्या बन जाएगी। अगला सवाल है, तीन क्रमागत संख्याओं का योग छत्तीस है तो मध्य की संख्या बताइए। इसके लिए देखें, इसके लिए दो ट्रिक है, एक डायरेक्ट है एक इनडायरेक्ट, जिससे आप शॉर्टकट में आसानी से लगा सकते हैं। अगर तीन क्रमागत संख्याएँ दी हो और उनका योग भी दिया हो तो क्या करते, अगर बीच की संख्या आपसे पूछा जाए तो बीच की संख्या निकालने के लिए बहुत आसान फार्मूला है, ठीक। बीच की सिर्फ तीन के लिए, केवल तीन संख्याओं के लिए, केवल तीन संख्याओं के लिए, तीन क्रमागत संख्याओं के लिए है ये। अगर तीन क्रमागत संख्याएँ दी हैं, उनका योगफल दिया है और बीच की संख्या आपसे पूछ ली, तो बहुत आसान ट्रिक है कि बीच की संख्या बराबर होगा योगफल बटे तीन, योगफल बटे तीन, ये फार्मूला है। तो बीच की संख्या योगफल कितना है आपका? छत्तीस, ठीक, बटे हम किससे भाग दिए? तीन में, तीन बराबर हम छत्तीस, तो जो बारह आया वो क्या है? बीच की संख्या आ गई, ठीक, बारह क्या आया? बीच की संख्या आ गई। तो अगर हम जानते हैं यहाँ कि तीन संख्याएँ हैं, बीच की संख्या बारह आई, तो ये आपकी पहली संख्या हो जाएगी, ये आपकी बीच की संख्या हो गई, ये अंतिम संख्या हो जाएगी। ये आपकी पहली हो गई, ये बीच की हो गई, ये अंतिम हो गई, तीसरी हो गई। आप लिख सकते हैं तीसरी भी कर सकते हैं, पहली दूसरी तीसरी। तो अगर हमें बीच की संख्या प्राप्त हो गई, बीच की संख्या बारह आ गई, तो बाद की संख्या भी निकाल सकते हैं। यहाँ देखें कि केवल तीन क्रमागत संख्याओं के लिए बीच की संख्या अगर निकालना है तो क्या करेंगे, योगफल बटे तीन। योगफल आपका दिया था छत्तीस, छत्तीस में हम तीन से भाग दे दिए, बारह आ गया। अब बारह क्या आया, ये बीच की संख्या निकली, क्या आई, बीच की संख्या। तो तीन क्रमागत संख्याएँ हैं, तो पहली और बीच वाली यानी दूसरी संख्या तीसरी, ठीक। अगर हम बीच की संख्या निकाल लिए तो उसके बाद की संख्या भी निकाल सकते हैं, उसके पहले भी। बाद की संख्या हम एक जोड़ देंगे, बारह के बाद क्या आता है, तेरह। अब बारह के पहले क्या आ जाएगा, ग्यारह। तो जो ग्यारह और बारह तेरह आया, यही क्या हो गई, हम यही जो हो गया हमारा आंसर हो गया, ठीक। अगर इन्हीं तीनों संख्याओं को अगर हम जोड़ लें तो इनका योगफल देखिए छत्तीस आएगा, देख ले सकते हैं, जोड़ लिया जाए।
तीन दो पाँच एक छः, एक एक दो एक तीन, यानी तीन संख्याएँ लिखा था आपका प्रश्न, तीन क्रमागत संख्याओं का योग छत्तीस है, ठीक। तो मध्य की संख्या बताइए, आपसे बीच वाला पूछा गया तो बीच वाला संख्या आप निकाल दी बारह, तो बीच वाला निकाल सकते हैं तो आप पहले भी उसके बाद भी निकाल सकते हैं। तो अगर बीच वाला बारह है तो उसके पहले ग्यारह आ जाएगा, उसके बाद तेरह आ जाएगा। तो ग्यारह बारह तेरह ये तीनों संख्याएँ हैं, ठीक है, जिनका योगफल भी छत्तीस है और बीच की संख्या भी बारह। तो एक तो एक डायरेक्टली है, डायरेक्ट तरीका है, लेकिन हम दूसरा देखेंगे इसे फार्मूले से जो इसके पहले बताया गया है कि तीन क्रमागत संख्याओं का योग। तो आप मान भी सकते हैं, माना पहली क्रमागत संख्या क्या है आपका यक्स है, माना पहली क्रमागत संख्या आपका यक्स है। जब पहली आप यक्स मान ली तो दूसरी में क्या करेंगे, दूसरी जो क्रमागत संख्या होगी वो आपका एक जोड़ लिया जाएगा, क्योंकि पहला यक्स मानते हैं, दूसरे में हम एक जोड़ेंगे, यहाँ जीरो जोड़ा गया है समझ लीजिए एक। और तीसरी क्या हो जाएगी आपकी, तीसरी जो क्रमागत संख्या होगी आपका हो जाएगा यक्स धन दो आ जाएगा, ठीक। अब इनका योगफल दिया भी है तो आप प्रश्नानुसार इसको हल कर सकते हैं। प्रश्नानुसार हल करेंगे, तीन क्रमागत संख्याओं का योग, तो तीन क्रमागत जो संख्या उतारे इनका योग हमको जोड़ें तो पहला आपका यक्स हो जाएगा, दूसरी में यक्स धन एक हो जाएगा, तीसरा आपका है यक्स धन दो, ठीक। ये पहली क्रमागत संख्या, दूसरी, तीसरी, और इनका योगफल कितना दिया, तीनों का योगफल कितना दिया है छत्तीस, छत्तीस लिख दिए। अब इनको जोड़ेंगे, एक एक्स एक एक्स एक एक्स, यानी कुल मिला के कितने एक्स हो गए आपका, तीन एक्स हो गया। और संख्याएँ कितनी मिलेंगी, एक और प्लस दो, यानी दो एक कितना हो जाएगा तीन, बराबर छत्तीस। तो आप पक्षांतर कर दें, छत्तीस है, ये धन तीन है, उधर जाएगा माइनस तीन आ जाएगा, ठीक। हाँ देख लें इधर, तो तीन एक्स बराबर आपका हो जाएगा छत्तीस में से तीन जाएगा तैंतीस हो जाएगा, और तीन से आप तैंतीस काट भी सकते हैं, तो तीन ग्रहिया में तैंतीस, एक्स बराबर कितना आया ग्यारह, एक्स आया ग्यारह। तो एक्स को क्या माने हैं आप, पहली संख्या, एक्स को आप क्या माने हैं, पहली संख्या। जब एक्स का मान ग्यारह आया तो एक्स को आप पहली संख्या माने हैं तो पहली संख्या क्या हो जाएगी ग्यारह। और दूसरी संख्या माने एक्स धन एक, तो एक्स का मान जब ग्यारह आया, ग्यारह में जब एक जोड़ लेंगे तो आपका कितना आ जाएगा बारह। और ती, और तीसरी संख्या क्या माने हैं एक्स धन दो, तो एक्स का मान जब आपका ग्यारह आया और ग्यारह में आप दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा तेरह आ जाएगा। इससे भी आप जान सकते हैं कि ग्यारह बारह तेरह संख्या होगी। अब बीच की संख्या क्या निकली आपकी बारह, तो बीच की संख्या बारह आ गई। इनको अगर आप जोड़ें तभी आपको क्या मिल जाएगा, छत्तीस प्राप्त हो जाएगा।
अगला सवाल रह गया है, संख्या रेखा पर प्लस चार एवं माइनस छः को दर्शाना है, यानी संख्या एक बार हम प्लस चार बनाएं, एक बार माइनस चार। इसको आप चाहें तो एक ही में दिखा सकते हैं, नहीं तो आप अलग-अलग भी इसको दिखा सकते हैं। तो क्या करेंगे, उसी तरह बनाएंगे यहाँ लाइन, और यहाँ आप अगर दिखाना चाहते हैं सिर्फ प्लस चार को, तो यहाँ से आप प्लस वाले को उठा लें, एक दो तीन चार पाँच, आते के साथ दिखा सकते हैं। यहाँ जीरो बना लें आप, यहाँ प्लस एक हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा, प्लस तीन, प्लस चार, ये आपका प्लस पाँच हो जाएगा। तो आपको प्लस चार दिखाना है तो प्लस चार यही है, तो यही आपकी क्या हो जाएगी, संख्या रेखा पर हो गई। ठीक, अब माइनस वाले को आप चाहें तो इधर भी आप माइनस वाला बना सकते हैं और इधर भी बढ़ा सकते हैं, और चाहें आप तो अलग-अलग भी दिखा सकते हैं। जब माइनस छः दिखाना है तो इस तरह से क्या कर लें, आप बाईं तरफ बना लें। अभी जीरो की इधर दाहिने तरफ हम बनाए थे, तो यहाँ आपका हो जाएगा जीरो हो जाएगा, दो तीन चार पाँच छः सात, तो आपका इधर माइनस वाला हो जाएगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा, माइनस छः, माइनस सात, यहाँ तक बढ़ा सकते हैं। इधर आपका समझ लीजिए प्लस एक से स्टार्ट है, तो यहाँ माइनस छः आपको दिखाना है, तो माइनस छः कहाँ पे है, माइनस छः आपका यहाँ दिखाई दे रहा है, तो माइनस छः यहाँ पे आप इसको दिखा सकते हैं। तो इस तरह से आप संख्या रेखा पर भिन्न संख्याओं को हम दिखा सकते हैं। और एक पर ही भी अगर बनाना चाहते हैं तो एक पे भी बन जाएगा, आपका जो धन और ऋण दोनों दिखा देगा। जैसे यहाँ पे हम देखें ऊपर बना रहे हैं, पर यहाँ आपका हो जाएगा, इधर बांट लें, धनात्मक ऋणात्मक बना लें, दो तीन चार पाँच छः, यहाँ से आप प्लस वाला कम है आप प्लस कम वाला लें, यहाँ प्लस हो जाएगा, यहाँ इधर से जीरो से धनात्मक हो जाएगा दाहिने तरफ, और बाएं तरफ आपका ऋणात्मक हो जाएगा प्लस पाँच, यहाँ पे आप इसको कर दें, यहाँ माइनस वाला हो जाएगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस आपका पाँच हो जाएगा, माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ भी कर सकते हैं। यहाँ आपको बताना है क्या, प्लस चार और माइनस चार, तो प्लस कहाँ बनेगा, आपका जो प्लस बनेगा वो दाहिने तरफ बनेगा, आगे की तरफ जीरो से इधर प्लस चार देखें, एक दो तीन चार, तो प्लस चार आपका हो जाएगा एक पॉइंट, आपका जो आएगा प्लस चार एक पॉइंट हो गया प्लस वाला। अब माइनस छः दिखाना है आपको, तो माइनस छः कहाँ पे, इधर से बाईं तरफ आएंगे तो माइनस छः एक पॉइंट हो जाएगा। तो आपका एक ही संख्या रेखा पे आप दोनों चीज़ों को आप बना सके।
तो हम आशा करते हैं आपको यह वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आ जाए इसे लाइक शेयर करें ताकि अन्य बच्चों के पास भी जा सके और इससे कुछ सीख सकें। अगर आपको कहीं डाउट है इसके बाद भी तो आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपकी हर समस्या का समाधान किया जाएगा। यहाँ आपको होमवर्क दिया जा रहा है, आप इसको हल करें और इसको चेक भी कराएं ताकि हम आने वाली दिक्कतों को दूर कर सकें। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। इसको आप पॉज करके इसको आप नोट कर सकते हैं। Thank you.